उनका अनुमती मिलने के बाद तीनों लोग अंदर गया, वहां करीबन 10-11 मिनिट उनके साथ बातसीत किया, 10-11 मिनिट के बाद उनके उपर फाइरिंग किया, उस फाइरिंग में सुक्देज जिंग जी का डेथ हो गया, उनके बगल में जो सेक्यूरिटी खड़ा था, उनके भी गोलिक लग गया, वो अभी हॉस्पिटल में, ICU में है, और इस क्रॉसफायर में, क्रॉसफायर के दवरान तीन हमलावरों में एक का भी डेथ हो गया, तो वो जिसका डेथ हो गया, उनका नाम है नवीन सिंख, शेखावत, वो है यहां का मूल रूम से शापुरा के का पा करता है, तो जो भी हो हम उसका, उस लीड है, हमारे पस CCTV का फुटेज है, जो टोटल खडना क्रम है, वो CCTV में काईद हो गया है, और अभी उसी का चल रहा है, जो जितना भी साक्षिया और सूचना है हमारे पास है, उसे उम्मीद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनों को भी चिन्नित करेंगे और इसके पीछे, जो भी इसका प्लानिंग किया है, उदर तक हम जल्दी पहुंचाएं। जीन के वो स्खूर्टी में भग गया कैंए इसेम सेम थिक इंगलिश वह तक है कि यह वक्षा सें अपन।